नमस्कार श्रोताओं, मुख्य प्रादेशिक समाचारों के साथ मैं सुषमा श्रीवास। सुप्रीम कोर्ट ने झीरम घाटी हत्याकांड मामले को लेकर राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए की अपील याचिका को खारिज कर दिया है, जिससे अब छत्तीसगढ़ पुलिस के लिए इस मामले की जांच का रास्ता साफ हो गया है। सुप्रीम कोर्ट में अपील याचिका खारिज होने पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा है कि इस फैसले से न्याय का दरवाजा खुला है। उन्होंने कहा कि अब इस मामले में यह साफ हो जाएगा कि किसने इस हमले की साजिश रची थी। वहीं रायपुर सांसद सुनील सोनी ने कहा है कि कांग्रेस ने एनआईए को जांच में सहयोग नहीं किया और इस मामले में कांग्रेस केवल राजनीति कर रही है। छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव के तहत दोनों चरणों का मतदान पूरा होने के बाद निर्वाचन आयोग ने मतगणना की तैयारियां शुरू कर दी हैं। बस्तर में आज से मतगणना प्रशिक्षण कार्य शुरू हो गया है। वहीं रायपुर जिले में 25 नवंबर को प्रशिक्षण दिया जाएगा। राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन आगामी 16 दिसंबर को रायपुर सहित प्रदेशभर के सभी न्यायालयों में होगा। राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण बिलासपुर ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के बिलासपुर मंडल के तहत चांदिया रोड स्टेशन में प्री एनआई और एनआई कमीशनिंग के तहत तीसरी लाइन कनेक्टिविटी का काम 25 नवंबर से 4 दिसंबर तक किया जाएगा। इसकी वजह से 30 नवंबर को लखनऊ रायपुर गरीब रथ और 1 दिसंबर को रायपुर लखनऊ गरीब रथ एक्सप्रेस ट्रेन रद्द रहेगी। बीजापुर जिले के गोरना मनकेली के जंगलों में सुरक्षा बलों ने एक माओवादी को गिरफ्तार किया है। वहीं इसी जिले के भैरमगढ़ थाना क्षेत्र स्थित इंद्रावती एरिया कमेटी ने एक जनमिलिशिया सदस्य से पुलिस के समक्ष आत्मसमर्पण कर दिया। और त्रिपुरा के सांस्कृतिक विभाग युवा विकास केंद्र द्वारा आज से अगरतला में शुरू हुए राष्ट्रीय एकता शिविर के लिए दुर्ग जिले के दो स्वयंसेवकों योगेश कुमार साहू और छत्रपाल साहू का चयन हुआ है। ये थे अब तक के मुख्य प्रादेशिक समाचार। नमस्कार।